नमस्कार, मैं हूं शशि। आइए झारखंड के टॉप 25 प्रमुख खबर जानते हैं।
किसानों को ऋण माफी का लाभ देने में तेजी लाए उपायुक्त। रांची उपायुक्त राहुल सिन्हा ने किसानों की ऋण माफी योजना के कार्य में प्रखंडों में तेजी लाने को कहा है। वह शनिवार को खाद्य एवं पोषण सुरक्षा में दलहन, तिलहन, मोटे और पोषक अनाज, धान एवं कृषि प्रौद्योगिकी प्रबंधन अभिकरण आत्मा की विभिन्न योजना के सफल क्रियान्वयन के लिए समाहरणालय में जिला स्तरीय खाद्य सुरक्षा मिशन कार्यकारिणी समिति की बैठक कर रहे थे। इस दौरान उन्होंने अधिकारियों को किसानों को ऋण माफी योजना का लाभ दिलाने में तेजी लाने के निर्देश दिए हैं। बता दें, झारखंड कृषि ऋण माफी योजना की समीक्षा में संबंधित अधिकारियों ने बताया है कि जिले में तिरपन हजार चार सौ पचपन किसानों का ऋण माफ करना था। इनमें से बैंकों ने इकतालीस हजार तीन सौ चौरासी मामले अपलोड किए हैं। इनमें से उनतीस हजार पाँच सौ सतहत्तर ई के वाई सी, डी एन ओ और डी सी लॉगिन से अट्ठाईस हजार चार सौ चौंसठ स्वीकृत हुए हैं। वहीं अधिकारियों से अधिकाधिक किसानों को योजना का लाभ दिलाने और पिछड़ रहे प्रखंडों में लक्ष्य तय करने को कहा है। बैठक में चालू वित्तीय वर्ष की कार्य योजना को लेकर चर्चा हुई है। झारखंड ने केंद्र सरकार से मांगा बकाया एक पॉइंट तीन जीरो लाख करोड़। केंद्रीय वित्त मंत्री निर्मला सीतारमन के साथ शनिवार को आयोजित बैठक में झारखंड के वित्त मंत्री डॉक्टर रामेश्वर उरांव अस्वस्थता की वजह से शामिल नहीं हो सके। राज्य की ओर से वित्त विभाग के सचिव प्रशांत कुमार ने झारखंड का पक्ष रखा। उन्होंने कोल कंपनियों पर बकाया एक पॉइंट तीन जीरो लाख करोड़ रुपए देने का आग्रह भी केंद्र सरकार से किया है। राज्य सरकार पूर्व में भी केंद्र से एक पॉइंट तीन जीरो लाख करोड़ रुपए बकाया की मांग कर रही है। पूर्व मुख्यमंत्री हेमंत सोरेन ने भी प्रधानमंत्री से मुलाकात कर बकाया भुगतान करने का आग्रह किया था। वहीं वित्त सचिव ने झारखंड के लिए एक बार फिर से विभिन्न रेल लाइनों के लिए राशि की मांग की है। उन्होंने कहा है कि राज्य के कई जिले अभी तक रेल मार्ग से अछूते हैं। इन जिलों में रेल लाइन पहुंचाने के लिए राज्य सरकार वचनबद्ध है, इसलिए केंद्र सरकार इस मद में पर्याप्त राशि दे। झारखंड के 40 लाख विद्यार्थियों को मिलेगी पोशाक। झारखंड के प्रारंभिक स्कूलों में पढ़ने वाले सभी 40 लाख छात्र छात्राओं को पोशाक दी जाएगी। यह पोशाक शैक्षणिक सत्र 2024-25 के लिए मिलेगी। पोशाक स्वयं सहायता समूह के माध्यम से तैयार होगी। इसके लिए पहले स्वयं सहायता समूह का आकलन किया जाएगा। अगर वे इसमें सक्षम हैं तो वे तैयार करेंगे, नहीं तो पहली से आठवीं तक के छात्र छात्राओं को डीबीटी के माध्यम से पोशाक के लिए राशि दी जाएगी। इसके लिए स्कूली शिक्षा और साक्षरता विभाग के प्रभारी सचिव उमाशंकर सिंह ने सभी जिलों को निर्देश जारी कर दिया है। उमाशंकर सिंह ने स्पष्ट किया है कि जिन छात्र छात्राओं का बैंक में खाता नहीं है, उनके माता पिता के नाम से उपलब्ध जनधन खाते या अन्य खाते में पोशाक की राशि का भुगतान होगा। वहीं पहली व दूसरे के छात्र छात्राओं की सीधे पोशाक या माता पिता के बैंक खाते में राशि नहीं दी जाती है तो विद्यालय प्रबंधन समिति के माध्यम से पोशाक की खरीदारी कर बच्चों को उपलब्ध कराया जाएगा।
लातेहार में टंकी का पानी पीने से 20 बच्चे बीमार। लातेहार के चंदवा प्रखंड के जमीरा पंचायत अंतर्गत उत्क्रमिक प्राथमिक विद्यालय डूरू में सिंटेक्स का गंदा पानी पीने से शनिवार को 10 बजे करीब 20 बच्चों की तबीयत बिगड़ गई। उन्हें उल्टी और चक्कर आने लगे। आनन फानन में सभी बच्चों को एंबुलेंस के माध्यम से सामुदायिक स्वास्थ्य केंद्र चंदवा लाया गया, जहां डॉक्टर तरुण जोश लकड़ा ने इनका इलाज किया। उन्होंने बताया कि सभी बच्चे फिलहाल खतरे से बाहर हैं। प्राप्त जानकारी के अनुसार शनिवार को बच्चे भोजन करने के बाद स्कूल में लगी टंकी का पानी को पीने लगे। पानी पीने के बाद कई बच्चों ने पानी से बदबू आने की शिकायत की। इसके बाद कई बच्चों को उल्टी होने लगी। स्थिति को देखते हुए शिक्षकों ने तत्परता दिखाते हुए स्वास्थ्य विभाग को सूचना दी है। Jharkhand के नौ जिलों में मूसलाधार बारिश का अलर्ट। Jharkhand में मानसून का इंतजार खत्म हो गया है। छह दिन की देरी के बाद शुक्रवार को दक्षिण पश्चिम मानसून Jharkhand में प्रवेश कर चुका है। मानसून Jharkhand में उत्तरी सीमा पाकुड़ और साहेबगंज पहुंच चुका है। मौसम वैज्ञानिक अभिषेक आनंद ने बताया है कि अगले तीन दिनों में पूरे Jharkhand में मानसून पहुंचने की संभावना है। Jharkhand में आने वाले दिनों में कई स्थानों पर गर्जन के साथ हल्के से मध्य दर्जे की वर्षा होने की संभावना है। मौसम विभाग के अनुसार 24 जून को राज्य के उत्तर पूर्वी भाग जामताड़ा, देवघर, दुमका, पाकुड़, गोड्डा, साहिबगंज में कहीं कहीं पर भारी वर्षा की संभावना है। वहीं 25 जून को उत्तर पूर्वी और निकटवर्ती मध्य भागों रांची समेत रामगढ़, बोकारो, धनबाद, जामताड़ा, देवघर, दुमका, पाकुड़, गोड्डा, साहिबगंज में भारी वर्षा को लेकर येलो अलर्ट जारी किया गया है। इस दौरान कहीं कहीं पर गर्जन और तेज हवाओं की गति 30 से 40 किलोमीटर प्रति घंटा की रफ्तार से चलेगी। नीट पेपर लीक मामले में देवघर से छह गिरफ्तार। नीट पेपर लीक मामले में पटना पुलिस की टीम ने देवघर जिले के देवीपुर थाना क्षेत्र के एम्स के सामने एक किराए के मकान में छापेमारी कर छह आरोपितों को हिरासत में लिया है। हालांकि रेड करने आई पटना पुलिस ने देवघर पुलिस को बताया था कि ये सभी साइबर ठगी के आरोपी हैं। देवघर पुलिस को शनिवार को इस बात का पता चला कि वे सभी असल में नीट पेपर लीक मामले में पकड़े गए हैं। सूत्रों के मुताबिक पकड़े गए युवकों में चिंटू कुमार उर्फ सिट्टू, प्रशांत कुमार, पंकु कुमार, परमजीत सिंह, बलदेव सिंह व काजू कुमार शामिल हैं। इन सभी को पटना पुलिस अपने साथ चुपके से ले गई है। पकड़े गए सभी लोग बिहार के नालंदा के रहने वाले बताए जाते हैं। मुख्यमंत्री आज घाटशिला को देंगे करोड़ों की सौगात। Jharkhand के मुख्यमंत्री चंपाई सोरेन रविवार को घाटशिला में करोड़ों रुपए की लागत से तैयार योजनाओं का उद्घाटन, शिलान्यास व लाभुकों के बीच परिसंपत्ति का वितरण करेंगे। पाँच दिन में दूसरी बार पूर्वी सिंहभूम जिले के दौरे पर पहुंचने पर मुख्यमंत्री चंपाई सोरेन राज्य व जिलावासियों के लिए महत्वपूर्ण घोषणाएं भी कर सकते हैं। पर्यटन को बढ़ावा देने के उद्देश्य से बुरुडीह डैम का अवलोकन भी मुख्यमंत्री करेंगे। इसके लिए जिला प्रशासन ने डैम किनारे कैनोपी लगाकर आयोजन की तैयारी की है। बता दें, मुख्यमंत्री चंपाई सोरेन घाटशिला में आयोजित मांझी परगना महाल के सम्मेलन में शिरकत करेंगे। मुख्यमंत्री के प्रस्तावित आगमन को लेकर उपायुक्त अनयन मित्तल एवं एसएसपी किशोर कौशल द्वारा प्रतिनियुक्त दंडाधिकारी एवं पुलिस पदाधिकारियों की ब्रीफिंग कर सुरक्षा एवं विधि व्यवस्था संधारण को लेकर आवश्यक दिशा निर्देश दिए गए हैं।
Jharkhand हाईकोर्ट में हेमंत सोरेन की याचिका पर 12 जुलाई को अगली सुनवाई। Jharkhand हाईकोर्ट के acting chief justice S Chandrashekhar की अदालत ने पूर्व मुख्यमंत्री हेमंत सोरेन की ओर से दायर क्रिमिनल रिट याचिका पर सुनवाई की। मामले की सुनवाई के दौरान प्रार्थी की ओर से समय देने का आग्रह किया गया, जिसे अदालत ने स्वीकार कर लिया है। इसके साथ ही प्रतिवादी प्रवर्तन निदेशालय ईडी को जवाब दायर करने का निर्देश दिया गया। मामले की अगली सुनवाई के लिए अदालत ने 12 जुलाई की तिथि निर्धारित की है। बता दें, प्रार्थी Jharkhand के पूर्व मुख्यमंत्री व झामुमो के कार्यकारी अध्यक्ष हेमंत सोरेन ने क्रिमिनल रिट याचिका Jharkhand हाईकोर्ट दायर की है। उन्होंने ईडी समन की अवहेलना करने के मामले में सीजीएम की अदालत द्वारा लिए गए संज्ञान व जारी समन को चुनौती दी है। उन्होंने याचिका में कहा है कि दुर्भावना से प्रेरित होकर ईडी ने बार बार समन जारी किया था। पलामू में बिजली पानी समस्या को लेकर बीजेपी ने निकाली आक्रोश रैली। पलामू भाजपा कमेटी ने शुक्रवार को जिले में बिजली, पानी, बालू, खाद, बीज, स्वास्थ्य व्यवस्था जैसे जन मुद्दे को लेकर आक्रोश रैली निकालकर समाहरणालय का घेराव कर प्रदर्शन किया है। भाजपा जिला अध्यक्ष अमित तिवारी के नेतृत्व में मेदिनीनगर रेडमा काली मंदिर के स्थित लघु सिंचाई ऑफिस के मैदान से आक्रोश रैली की शुरुआत हुई है। इसके बाद ये रैली रेडमा चौक ओवरब्रिज होते हुए कचहरी में प्रवेश की है और समाहरणालय पहुंचकर पार्टी कार्यकर्ताओं ने राज्य सरकार के खिलाफ जमकर नारेबाजी की। मुख्य अतिथि भाजपा प्रदेश महामंत्री मनोज सिंह ने कहा है कि पलामू में झुलसने वाली गर्मी के बीच बिजली की कटौती और बूंद बूंद की पानी के लिए त्राही त्राही कर रहे हैं। गिरिडीह में अबुआ वीर अबुआ दिसोम अभियान को लेकर प्रखंडों में लगेगा कैंप। अबुआ वीर अबुआ दिसोम अभियान के तहत पूर्व में प्राप्त आवेदनों के निष्पादन के लिए सभी प्रखंड कार्यालयों में विशेष कैंप का आयोजन इस सप्ताह बुधवार व गुरुवार को किया जाना है। उपायुक्त नमन प्रियेश लकड़ा ने वनाधिकार अधिनियम 2006 व अबुआ वीर अबुआ दिसोम अभियान की जानकारी दी है और कहा है कि वन अधिकार अधिनियम 2006 के अनुसार वन भूमि पर आश्रित उन समुदायों व गांवों के दावों के अनुरूप व्यक्तिगत, सामुदायिक और सामुदायिक वन संसाधन पर वनाधिकार पट्टा मुहैया दिलाने का अभियान है। इसके साथ ही डीसी ने कहा है कि यह केवल अधिकार ही नहीं, वन पट्टा धारकों की आजीविका और खुशहाली के लिए वन क्षेत्र के संसाधनों और अन्य योजनाओं के समन्वय के भी यह अभियान संकल्पित है। उन्होंने वन अधिकार के प्रकार पर चर्चा करते हुए कहा कि व्यक्तिगत वन अधिकार इसके तहत एक परिवार के वन पर स्थित घरबरी और खेती की वन भूमि शामिल है, जो 10 एकड़ तक सीमित है। धन्यवाद।